प्रेगनेंसी में नारियल पानी पीना चाहिए या फिर नहीं पीना चाहिए और अगर पीना चाहिए तो कौन से महीने से गर्वती महिला को नारियल पानी पीना चाहिए ताकि गर्वती महिला को भरपूर फाइदा मिल सके आज मैं इस वीडियो में इसी के बारे में चेर्चा करूंगा दोस्तों नारियल पानी एक ऐसा हेल्थ ड्रिंक है जिसमें फैट नहीं होता यह कूल और रिफ्रेशिंग ड्रिंक है और नारियल पानी गर्वती महिला की बॉड़ी को हाइडरेट रखने में मदद करता है हाइडरेट का साधार मतलब है शरीर में पानी की कमी नहीं होनी देता साथी साथ नारियल पानी के असंखे फाइदे हैं और नुकसान भी हैं अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको फाइदे और नुकसान दोनों ही पता लगेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे गर्भावस्ता में नारियल पानी की शुरुवात कब से करनी चाहिए गर्भावस्ता की पहली तिमाही से ही नारिल पानी का सेवन किया जा सकता है दोस्तों पहली तिमाही का साधारण मतलब है कि जैसे ही आपको पता लगता है कि आप प्रेगनेंट हैं उसी वक्त से आप नारिल पानी का सेवन शुरू कर सकते हैं गर्भावस्ता म नारील पानी कितनी मातर में पीना चाहिए तो इसका जवाब है आप रोजाना एक गिलास नारील पानी पी सकते हैं लेकिन इससे जादा मातर में नारील पानी का सेवन करना हानिकारक हो सकता है नारिल पानी का सेवन करने से गर्भावस्ता में होने वाली morning sickness, उल्टी आना, जी घबराना और ठकान से रहत मिलती है नारिल पानी का सेवन करने से गर्वती महिला और शिशु को अनेक तरह की बिमारियों से रहत मिलती है और नारिल पानी में विटामीन, खनीज और एंटी ओक्सिडेंट होते हैं जो गर्वती महिला की पर्तिरक्षा परनाली को मजबूत करते है नारिल पानी में ओमेगा फैटी एसिड होता है और ये शिशो के दिमाग के विकास के लिए महत्पुन भूमी का निभाता है और नारिल पानी में कैलोरी की मातरा काफी ज़दा कम होती है इसलिए गर्वती महिला को वजन बढ़ने की चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती दोस्तो ऐसा माना जाता है कि नारिल पानी पीने से शिशू का रंग गोरा होता है शिशू सुंदर होता है हाला कि इसका कोई वेग्यानिक परमान नहीं है लेकिन आईरुवेद के अनुसार ये माना जाता है कि नारियल पानी पीने से शिशु का रंग गोरा होता है शिशु सुन्दर और स्वस्थ पैदा होता है तो आप नारियल पानी पी सकते हैं शिशु से बहुत ज़्यादा फाइदे होंगे नारियल पानी पीने का एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण फाइदा ये भी है कि गर्भावस्ता के दौरान गर्वती महिलाओं को यूरिन इंफेक्शन हो जाता है जो कि आम बात है लगभग लगभग सभी गर्वती महिलाओं को यूरिन इंफेक्शन हो जाता है अगर गर्वती महिला नारियल पानी का सेवन करती है तो यूरिन इंफेक्शन की समस्या लगभग लगभग खतम हो जाती है इससे गर्वती महिला को राहत मिलती है दोस्तों ये तो थे नारियल पानी पीने के फाइदे और आप हम बताएंगे नारियल पानी पीने के नुकसान सबसे पहला है पके हुए भूरे नारियल पानी का सेवन गर्भवस्ता के दौरान नहीं करना चाहिए इससे गर्वती महिला को कबच हो सकती है हमेशा हरे नारियल का ही पानी पी दूसरा अगर गर्वती महिला को नारियल पानी पीने के बाद अलर्जी हो जाती है स्किन में छोटे छोटे दाने हो जाते हैं उल्टी होती है पेट दर्ध होता है तो ऐसी स्थिती में नारियल पानी नहीं पिना चाहिए और जादा मात्रा में नारियल पानी पीने से इलेक्ट्रो लाइट संतूलन बिगड जाता है जिससे जटिलताईं पैदा हो सकती है जैसे ही नारियल काटा जाए उसी समय इसका पानी पी लें नारिल पानी को कभी भी स्टोर करके या फिर फ्रिज में रखके कुछ देर बाद नहीं पीना चाहिए और कभी भी पैकेट वाला नारिल पानी ना पीए कोशिश करें हमेशा ताजा नारिल खुद के सामने कटवाएं और उसका पानी पीए जैसे मैंने आपको पहले बताया आप रोजाना एक गिलास नारिल पानी पूरी गर्भवस्ता के दोरान पी सकते हैं चाहे सर्दियां हो या फिर गर्मियां हो इससे आपको भरपूर फाइदा होगा तो दोस्तों ये थी छोटी से वीडियो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो किल्पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद शुक्री